स्वागत है दोस्तों आप सभी के अपने YouTube channel education point पे। फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है हमारा क्लास ट्वेल्थ की हिंदी की पोएम वसंत आया, जिसके रचयिता है रघुवीर सहाय। फ्रेंड्स, अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिए और मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। ये हमारे सामने कविता के कुछ अंश हैं, चलिए इसे हम पढ़ते हैं। जैसे बहन दा कहती है, ऐसे किसी बंगले के किसी तरु अशोक पर कोई चिड़िया कुहकी, चलती सड़क के किनारे लाल बजरी पर चुरमुराए पाव तले, ऊँचे तरुवर से घिरे बड़े बड़े पियराये पत्ते, कोई छह बजे सुबह जैसे गर्म पानी से नहाई हो। खिली हुई हवा आई, फिरकी सी आई, चली गई। ऐसे फुटपाथ पर चलते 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 कल मैंने जाना कि वसंत आया। फ्रेंड्स, ये हमने कविता पढ़ ली है। अब इसका प्रसंग देखते हैं क्या लिखेंगे। इसके प्रसंग में हम लिखेंगे, उपयुक्त काव्यांश वसंत आया कविता से लिया गया है, जिसके रचयिता है रघुवीर सहाय। इस कविता में कवि यह बताना चाहते हैं कि आज का मनुष्य किस प्रकार अपना नाता प्रकृति से तोड़ता चला जा रहा है। उसे यह एहसास ही नहीं होता कि इस समय क्या चल रहा है प्रकृति में। अपने जो आसपास की चीज़ें उनको अनुभव नहीं करता, बल्कि किसी कैलेंडर से जानता है कि आज ये दिन है। इस वजह से कवि का मोह भंग हुआ है। कवि बहुत दुखी है कि आज का मनुष्य प्रकृति से कैसे कटता जा रहा है। फ्रेंड्स, अब इसकी व्याख्या देखते हैं हम। जैसे बहन दा कहती है, कवि कह रहे हैं कि जिस प्रकार से बहन अपने प्रिय भाई को दा कहकर पुकारती है, ऐसे किसी बगले के किसी तरु अशोक पर कोई चिड़िया कूकी। कवि कह रहे हैं जिस प्रकार से बहन अपने भाई को दा कहकर पुकारती है, ऐसे किसी बंगले के तरु पर, तरु यानी कि वृक्ष पर, तरु पर, अशोक के वृक्ष पर चिड़िया कूकी। चिड़िया की जो स्वाभाविक आवाज होती है उसे कूकी बोलते हैं।
ठीक है फ्रेंड्स, इसी प्रकार से चिड़िया कुहकी। चलती सड़क के किनारे लाल बजरी पर चुरमुराए पाव तले। अब चुरमुराए का मतलब है फ्रेंड्स, तो चुरमुराने की जो आवाज आती है, कवि कह रहे हैं चलती सड़क, जो एक सड़क पर चलती हुई सड़क पर लाल बजरी पर पड़े हुए कुछ पत्ते, उनके चुरमुराने की आवाज आई। पैर के नीचे आने के बाद, पैर के तलवे के नीचे आने के बाद उनकी चुरमुराने की आवाज आई। ऊँचे तरुवर से गिरे बड़े-बड़े पियराए पत्ते। उस चलती सड़क पर जो तरुवर, तरुवर मतलब वृक्ष होता है, ऊँचे वृक्ष से गिरे हुए पियराए पत्ते होते हैं फ्रेंड्स, पीले पत्ते। ऊँचे वृक्ष से गिरे हुए पीले पत्ते चलते हुए सड़क पर गिरे हुए थे। जब उन पर पैर पड़े तो उनसे चरमराने की आवाज आई। कवि कह रहे हैं कोई छह बजे सुबह जैसे गर्म पानी से नहाई हो, खिली हुई हवा आई, फिरकी सी आई, चली गई। कि जब कवि बाहर सुबह सुबह गए थे छह बजे, तो सुबह सुबह छह बजे ऐसा लगा कि गर्म पानी से नहाई हुई हवा आई हो और एकदम से आई, फिरकी सी, यानी कि एकदम से आई और चली गई। जिस जिस प्रकार इसमें जो कवि ने कहा है गर्म पानी से नहाई हुई हो, इसका मतलब है कि जो हवा में नमी थी, गर्म पानी से नहाई हुई में, इसका मतलब कवि का यह कहने का मतलब है कि जो हवा जो फिरकी से चली हुई आई थी और एकदम से चली गई, उसमें नमी थी। ऐसे फुटपाथ पर चलते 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 कल मैंने जाना कि वसंत आया। कवि कह रहे हैं ऐसे जब मैं फुटपाथ पर चल रहा था तो मुझे पता चला कि वसंत आ गया है। कवि को इस प्रकार से इन सारी चीज़ों से पता चला कि वसंत आ गया है। ठीक है फ्रेंड्स, इसकी जो ये व्याख्या ये कंप्लीट होती है। अब इसका विशेष देखते हैं हम। इसके विशेष में लिखेंगे आधुनिक जीवन शैली पर व्यंग्य किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, और लिखेंगे देखिए यहाँ पर पियराए पत्ते, जो ये पियराए पत्ते हैं इसमें अनुप्रास अलंकार है।
और बड़े बड़े में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। ठीक है फ्रेंड्स, और देखिए जैसे गर्म पानी से नहाई हो, इसमें उत्प्रेक्षा अलंकार है। इसमें गर्म पानी से नहाई हुई में उत्प्रेक्षा अलंकार। अब देखते हैं फ्रेंड्स जो ये अलंकार है इनको कैसे पहचानते हैं हम। अनुप्रास अलंकार, देखिए यहाँ पर शब्द का पहला अक्षर और दूसरे शब्द का पहला अक्षर सेम है, यहाँ पर भी प है और यहाँ पर भी प है, तो इसका मतलब ये अनुप्रास अलंकार है। बड़े बड़े, एक शब्द की आवृत्ति एक से ज्यादा बार हुई है, तो यहाँ पर क्या है, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। रिपीट हुआ है ना बड़े बड़े। ऐसे ही देखिए जैसे गर्म पानी से नहाई हो, यहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार है। ये उत्प्रेक्षक अलंकार उस स्थान पर लगता है जहाँ पर उपमेय में उपमान की कल्पना की जाती है, जैसे कि जैसे गर्म पानी से नहाई हो, यहाँ पर तुलना की गई है हवा की एक लेडी यानी कि एक औरत से कल्पना की गई है, जैसे गर्म पानी से नहाई हो। तो जहाँ पर कल्पना की जाती है, जहाँ पर तुलना की जाती है, हाँ उत्प्रेक्षा अलंकार। उत्प्रेक्षा का मतलब ही संभावना होता है या फिर तुलना। ठीक है फ्रेंड्स, वहां पे उत्प्रेक्षा अलंकार लगता है। चलिए अब आगे देखते हैं हम। फिरकी सी आई में है उपमा अलंकार। फिरकी सी आई में है उपमा अलंकार। जहां पर ये सा सी होता है वहां पर क्या लगता है, उपमा अलंकार। ठीक है फ्रेंड्स, इसी के साथ अब इसके आगे हम लिख सकते हैं इसी के साथ कि चित्रात्मकता का गुण विद्यमान है, भाषा सरल सहज एवं प्रभावमयी है, और ये कंप्लीट हो गया है। चलिए नेक्स्ट पर। और यह कैलेंडर से मालूम था अमुक दिन अमुक बार मदनमहीने की होवेगी पंचमी। दफ्तर में छुट्टी थी, यह था प्रमाण। और कविताएँ पढ़ते रहने से यह पता था कि दहर-दहर दहकेंगे कहीं ढाक के जंगल, आम भौर आवेंगे, रंग-रस-गन्ध से लदे-फंदे दूर के विदेश के, वे नन्दनवन होवेंगे यशस्वी। मधुमस्त पीक भौंर आदि अपना अपना कृतित्व अभ्यास करके दिखावेंगे। यही नहीं जाना था कि आज के नगण्य दिन जानूँगा जैसे मैंने जाना कि वसंत आया। चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं इसके विशेष में हम क्या लिखेंगे, इसके प्रसंग में हम क्या लिखेंगे, चलिए देखते हैं। फ्रेंड्स, इसके प्रसंग में हम लिखेंगे उपयुक्त पंक्तियाँ वसंत आया कविता से अवतरित है। इस कविता के रचयिता रघुवीर सहाय हैं। इस कविता में कवि निराश होकर इस कविता को लिखते हैं, क्योंकि कवि निराश हैं कि आज का मनुष्य, इस दुनिया का, इस समय का मनुष्य अपने नाते को प्रकृति के नाते से तोड़ता जा रहा है, वह प्रकृति से दूर होता जा रहा है। उसे वसंत के आने का नहीं पता। जब वह बस यह देखता है कि कैलेंडर में किस दिन छुट्टी है, उससे उसे पता चलता है कि इस दिन वसंत है, वसंत पंचमी है, जिससे कि जो कवि है वो बड़े निराश हैं। चलिए अब इसकी व्याख्या देखते हैं फ्रेंड्स। और यह कैलेंडर से मालूम था अमुक दिन अमुक बार मदन महीने की होवेगी पंचमी। कवि कहते हैं कि कैलेंडर से पता था, कैलेंडर को देख रखा था, जिससे मुझे यह मालूम था अमुक दिन, इस दिन, इस बार, इस दिन, इस बार मदन महीने, मदन महीना होता है कामदेव का महीना, ठीक है फ्रेंड्स, कामदेव का महीना। कवि कह रहे हैं कि इस दिन, इस वार को कामदेव के महीने में वसंत पंचमी इस दिन है, ये मुझे कैलेंडर से मालूम था, मैंने कैलेंडर देख रखा था। दफ्तर में छुट्टी थी, यह था प्रमाण। कवि कह रहे हैं कि इस बात का प्रमाण यह था कि इस दिन वसंत पंचमी है। यह प्रमाण था कि दफ्तर की उस दिन छुट्टी थी और कविताएँ पढ़ते रहने से यह पता था। और कवि कह रहे हैं कि मुझे कविताएँ पढ़ते रहने से यह मालूम था कि दहर दहर दहकेंगे कहीं ढाक के जंगल। दहर दहर का मतलब होता है धधक धधक कर, इसका मतलब होता है धधक धधक कर। और ढाक का मतलब होता है फ्रेंड्स पलाश।
कवि कह रहे हैं कि कविताएँ पढ़ते रहने से मुझे यह मालूम था कि जो पलाश के जो जंगल हैं, वे दहक दहक कर दहकेंगे, यानी कि जलेंगे वो। इसका तात्पर्य दूसरा यह है कि जो पलाश के जंगल है, जिनमें पलाश के फूल होते हैं, उससे जो लाल रंग के जो फूल होते हैं, वो दहक दहक कर दिखाएँगे। इसका मतलब है जो लाल रंग जलने, जो आग लगने का प्रतीक बता रखा है इसमें, कि जो पलाश के जो फूल हैं, वो लाल रंग के चमक उठेंगे। इसका तात्पर्य यह है कवि का। आम भोर आवेंगे, रंग रस गंध से लदे फदे दूर के विदेश के, वे नंदन वन होवेंगे यशस्वी। कवि कह रहे हैं कि आम भोर आवेंगे, आम के जो पेड़ हैं वो मंजरियों से लग जाएँगे। कवि का ये कहने का मतलब है। और फिर कह रहे हैं कवि कि जो दूर दूर के जो विदेश के नंदन वन हैं, वो उसमें रंग रस और गंध से लद जाएँगे। जो नंदन वन है दूर दूर के, उसमें फल फूल के जो रंग रस और गंध से लद कर वो दूर दूर तक यशस्वी हो जाएँगे। मधुमस्त पीक भोर और आदि अपना अपना कृतित्व अभ्यास करके दिखावेंगे। कवि मधुमस्त का मतलब बताते हैं यहाँ पर फूलों का रस पीकर मस्त होना होता है, फूलों का रस पीकर मस्त होना। और फ्रेंड्स, कृतित्व का मतलब होता है कार्य। कवि कह रहे हैं कि जो पीक मतलब होता है कोयल, जो कोयल और जो भोरे हैं वह फूलों का रस पीकर मस्त होकर अपने अपने कार्य में लग जाएँगे, अभ्यास करके दिखावेंगे, अलग अलग कार्य करके दिखाएँगे। वो यही नहीं जाना था कि आज के नगण्य दिन जानूँगा, जैसे मैंने जाना कि वसंत आया है। नगण्य का मतलब है फ्रेंड्स न गिनने योग्य। कवि कह रहा है कि बस यही नहीं मालूम था कि आज के इस दिन मैं यह जानूँगा कि आज वसंत है, इस तरीके से जानूँगा कि आज वसंत है। कवि ने सब कुछ देख रखा था, कवि ने कविताएँ पढ़ रखी थी, कैलेंडर में छुट्टी देख रखी थी अपनी दफ्तर की, पर यह नहीं मालूम था कि इस तरीके से जानेंगे कि आज वसंत का दिन है।
वसंत पंचमी है। अब इसके विशेष में देखते हैं फ्रेंड। इसके विशेष में हम लिखेंगे, इन पंक्तियों में आधुनिक जीवन शैली पर करारा जवाब दिया है कवि ने। और देखिए फ्रेंड, जो यहाँ पर ये दहर दहर में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, दहर दहर में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। और फ्रेंड्स, दहर दहर दहकेंगे, दहर दहर दहकेंगे में अनुप्रास अलंकार है। ठीक है फ्रेंड्स। और देखिए यहाँ पर अपना अपना में भी पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। अपना अपना एक जो शब्द है वह एक से ज्यादा बार रिपीट हुआ है तो वहां पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार। और अनुप्रास अलंकार देखिए यहाँ पर भी द लिखा है इस शब्द में, यहाँ पर भी शुरू में द है और यहाँ पर भी द है। तो जिस शब्द में जो पहला अक्षर जो होता है वो अगर अगले शब्द में भी समान होता है तो वहां पर अनुप्रास अलंकार होता है, जो यहाँ पे मैंने दिखा दिया है अनुप्रास अलंकार। ठीक है फ्रेंड्स। और इसमें चित्रात्मकता का गुण दिखाया गया है कवि ने इस कविता में। इसी के साथ ये जो कविता है ये कंप्लीट होती है। फ्रेंड्स, जब मैं शब्दार्थ लिखवाती हूँ यहाँ पर साथ साथ में आप अपनी नोटबुक में नोट कर लीजिए, जिससे कि आपको मदद मिलेगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe. Thank you friends. Comment करके बताइए कैसी लगी।